Welcome to the Teachers YouTube channel. फटाफट से हरियाणा जीके के 10 very very most important question इस वीडियो में देखने वाले हैं और इसके साथ साथ आपको काफ़ी सारी जानकारी भी मिलेगी। तो फर्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा में सर्वाधिक समय तक रहने वाले राज्यपाल कौन थे? कौन से थे वो राज्यपाल जिनका कार्यकाल सबसे ज़्यादा रहा? तो उनका नाम है बी एन चक्रवर्ती, यानी कि वीरेंद्र नारायण चक्रवर्ती इनका पूरा नाम है। अगर हरियाणा के प्रथम राज्यपाल की हम बात करें तो वह रहेंगे आपके धर्मवीर या फिर धर्मवीरा, ऐसे भी करके लिखा आ सकता है। तो इनका कार्यकाल लगभग दस महीने का था। किसकी बात कर रहे हैं? धर्मवीर की। जो बी एन चक्रवर्ती हैं यानी कि वीरेंद्र नारायण चक्रवर्ती हैं, इनका उन्नीस सौ सतासठ से और उन्नीस सौ छिहत्तर तक लगभग ये साढ़े आठ साल राज्यपाल रहे थे। किसके? हरियाणा के। अगर पूछ ली जाए कि सबसे कम हरियाणा के जो राज्यपाल हैं उनके सबसे कम किसका कार्यकाल रहा है, तो ओम प्रकाश, यह रहा ओम प्रकाश वर्मा इनका नाम है। यह जस्ट 2 जुलाई से 7 जुलाई 2004 तक में, यानी कि मात्र 6 दिनों तक यह रहे थे। तो यहाँ से हमारे तीन प्रकार के क्वेश्चंस हो जाते हैं कवर। कौन सा? एक तो हरियाणा का प्रथम राज्यपाल कौन था? धर्मवीर, यह क्वेश्चन। हरियाणा का ऐसा राज्यपाल जिसका सबसे लंबा कार्यकाल रहा, बी एन चक्रवर्ती, यह रहा। और हरियाणा का ऐसा राज्यपाल जिसका कार्यकाल सबसे कम रहा, यह रहा। तो तीन क्वेश्चन और साथ में इनका कुछ कार्यकाल भी है। अब बात कर लेते हैं इसी के साथ, देखिए यह है ओम प्रकाश वर्मा और ओम प्रकाश चौटाला जो कि हरियाणा के सीएम रहे हैं, उनका भी सबसे कम कार्यकाल है। ओम प्रकाश वर्मा राज्यपाल में सबसे कम और ओम प्रकाश चौटाला मुख्यमंत्री में सबसे कम। ओम प्रकाश वर्मा का कितने दिन था? छः दिन था। और इनका ओम प्रकाश चौटाला का कितने दिन रहा? इनका भी छः दिन रहा। उनका भी जुलाई में था, इनका भी जुलाई में, लेकिन इनका बारह जुलाई उन्नीस सौ नब्बे से सत्रह जुलाई उन्नीस सौ नब्बे तक था। तो काफ़ी सारी एडिशनल इन्फॉर्मेशन यहाँ से आपको कलेक्ट करनी है। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। सेकंड क्वेश्चन, नृत्य दूल्हे के, कौन सा नृत्य, यहाँ पर स्पेस है जो ये दिख रहा है आपको, कौन सा नृत्य दूल्हे के परिवार द्वारा दुल्हन को लाने की प्रतीक्षा के दौरान किया जाता है? यानी कि जब एक दूल्हा उसकी दुल्हन को लेने के लिए लड़की वालों के घर पे चला जाता है, तब पीछे से कौन सा जो नृत्य किया जाता है, तो वह होता है आपका खोड़िया नृत्य। खोड़िया नृत्य से पहले बोकड़ा भी गाया जाता है, बोकड़ा बोला जाता है। तो बोकड़ा आपने बहुत बार सुन भी रखा होगा। थर्ड क्वेश्चन, हरियाणा की पहली क्षेत्रीय पार्टी कौन सी थी? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, ध्यान से सुनिएगा कौन सी पार्टी थी? विशाल हरियाणा पार्टी। इसको क्या बोलेंगे? विशाल, वी एच पी, यह पार्टी हो गई हरियाणा विशाल, विशाल हरियाणा पार्टी। यह एकमात्र ऐसी क्षेत्रीय पार्टी है जिसने जब यह पार्टी बनी यानी इसका गठन हुआ, उसके जस्ट पाँच महीने के बाद इसने अपना मुख्यमंत्री दे दिया।
इसके संस्थापक कौन थे? राव वीरेंद्र सिंह थे। और राव वीरेंद्र सिंह कौन है? तुलाराम के वंशज हैं। और इनके पुत्र यानी कि राव वीरेंद्र के पुत्र इंद्रजीत, जो कि गुरुग्राम लोकसभा से सांसद भी रह चुके हैं। अगर हरियाणा के दूसरे मुख्यमंत्री की बात की जाए तो वह कौन होंगे आपके? राव वीरेंद्र सिंह। और यह हरियाणा के एकमात्र, सॉरी एकमात्र नहीं, पहले ऐसे मुख्यमंत्री थे जो कि गैर कांग्रेसी थे। इतनी बातें आपको यहाँ से नोट कर लेनी है। अगर हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री की बात की जाए तो वह थे भगवत दयाल शर्मा। और अभी करंट यानी कि जो वर्तमान में है वो कौन है आपके? नायब सिंह सैनी। चलिए फोर्थ क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। किस शहर को हरियाणा का मिनी क्यूबा कहा जाता है? तो इसका सही जवाब रहेगा भिवानी। भिवानी को क्यों? क्योंकि यहाँ पर बॉक्सर सबसे ज़्यादा है, तो इस कारण इसको मिनी क्यूबा कहा जाता है। और बॉक्सिंग का पावर हाउस भी इसी को बोला जाता है। और शहर और इसी शहर को छोटी काशी भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर मंदिर बहुत ज़्यादा है, तो इसी वजह से इसको छोटी काशी भी बोला जाता है। हमारा फिफ्थ क्वेश्चन, चंडीगढ़ के रॉक गार्डन की नींव किसने रखी थी? तो नेक चंद सैनी साहब ने इसकी नींव रखी थी और इसको नेक चंद गार्डन भी नाम दिया गया था। तो पद्मश्री अवार्ड से इनको सम्मानित किया जा चुका है और यह 40 एकड़ में फैला हुआ है। कौन सा? चंडीगढ़ का रॉक गार्डन। क्या कोई गया है? कमेंट करके बताइएगा। छठा प्रश्न, सुरेंद्र शर्मा जो कि एक प्रसिद्ध कवि है, वह किस शहर या किस जिले से हैं? तो वह महेंद्रगढ़ से हैं। और एक बार आठवां प्रश्न देखिएगा, सातवां बाद में कराऊंगा। योग सम्राट बाबा रामदेव का संबंध हरियाणा के किस स्थान से है? तो उनका भी संबंध महेंद्रगढ़ से है। तो यह दोनों छठा और आठवां प्रश्न का आंसर आपका महेंद्रगढ़ ही आएगा। इनका जन्म दे रखा है उन्नीस सौ पैंसठ में जन्म हुआ है किसका? महेंद्रगढ़ में जो जन्म है बाबा रामदेव का। अगर अब हम सेवन्थ क्वेश्चन की बात करते हैं, सातवें प्रश्न की बात करते हैं। देखिए सातवां प्रश्न आपका क्या है, जो आपका राजा हर्षवर्धन ने कौन सा प्रसिद्ध नाटक लिखा? राजा हर्षवर्धन के बारे में बात करें तो इन्होंने कौन सा प्रसिद्ध नाटक लिखा था? तो इन्होंने लिखा था नागानंद। नागानंद इन्होंने लिखा था, किसने? राजा हर्षवर्धन ने। ओके, और इसके साथ साथ इन्होंने जैसे कि थानेसर के शासक रहे हैं और ये प्रभाकर वर्धन के पुत्र थे। ठीक है, इतनी बातें आपको पता होनी चाहिए। और इन्हों इन्होंने ही नागानंद, रत्नावली और प्रियदर्शिका, ये जितने भी सब नाटक हैं यह इन्होंने ही लिखे हैं। किसने? हर्षवर्धन ने। हर्षवर्धन का जन्म कितने में हुआ था? पाँच सौ नब्बे ईस्वी में हुआ था और छः सौ छः में यानी कि मात्र सोलह साल की एज में यह राजगद्दी पर बैठ गए थे। इनके भाई की, इनके जो बड़े भाई हैं उनकी डेथ हो गई थी, तो उसके बाद यह बैठ गए थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शहर का निर्माण, हिसार शहर का निर्माण कब हुआ? तो हिसार शहर का निर्माण कब हुआ था? तेरह सौ चौवन ईस्वी में इस शहर का निर्माण हुआ था और फिरोज शाह तुगलक के द्वारा ये इस शहर को बसाया गया था। और वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन यह है, ध्यान से याद करके जाइए क्योंकि यह पूछा हुआ है कई बार। कुरुक्षेत्र में किस स्थान में शक्कर की मिले हैं? तो शाहबाद, शाहबाद है कुरुक्षेत्र के अंदर। और शाहबाद क्या है? एक विधानसभा भी है और उन्नीस सौ चौरासी पचासी में इसकी स्थापना की गई थी। तो चलिए जितने भी क्वेश्चन थे हम लोगों ने काफ़ी अच्छे तरीके से करने की कोशिश की है। दस क्वेश्चन थे आपके और दस क्वेश्चन के साथ साथ आपको एक्स्ट्रा जानकारी काफ़ी यहाँ पर प्रोवाइड करवाने की कोशिश की गई है। तो चलिए उम्मीद करता हूँ कि ये जो छोटी छोटी वीडियो लगातार हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं, छोटी वीडियो भी है बड़ी भी है, जितनी भी वीडियोज़ हैं आपको काफ़ी पसंद आ रही होंगी। देखिए the Teachers के इस प्लेटफॉर्म पर हर एक प्रकार की वीडियोज़ हैं। अगर आप छोटी वीडियोज़ देखना चाहते हैं, मतलब कि क्वेश्चन टाइप ओनली, तो वह भी है। अगर आप फ्री में हरियाणा जीके करना चाहते हैं बिल्कुल शुरू से कि हरियाणा कब बना, क्यों बना, क्या क्या प्रोसेस हुआ, कितनी कमेटीज बनी और पूरा, तो वह भी आपको प्लेलिस्ट विजिट कर लेनी चाहिए। अगर आप टीचिंग की तैयारी कर रहे हो, सीडीपी अगर आपको देखनी है तब भी टीचिंग के लिए भी आप एक प्लेलिस्ट है सीडीपी के नाम से, उसको आप कवर कर सकते हैं। हरियाणा की बात करें या फिर एसएसटी की बात करें, स्पेशल टीचिंग वालों के लिए मैं बोल रहा हूँ, तो अलग-अलग से भी पोर्शन जैसे कि पॉलिटिक्स और आपका पॉलिटिकल साइंस की बात करें, हिस्ट्री की बात करें, जियोग्राफी की बात करें, उसके लिए भी अलग-अलग से क्लासेस हम यहाँ पर प्रोवाइड लगातार करवा रहे हैं। अगर हरियाणा की बात करें तब स्पेशली हरियाणा के तो आप पूछिए मत, क्योंकि बहुत सारा कंटेंट हरियाणा जीके का हम लोगों ने करवा भी दिया है और करवा भी रहे हैं। तो आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आपको बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं और प्रे भी रहेगी ऊपर वाले से कि आपको एक सरकारी नौकरी ज़रूर दे, जल्दी दे, तभी तो आप the Teachers के प्लेटफॉर्म पर मिठाइयाँ खिलाने के लिए आओगे, है ना। तो कमेंट करके बताओ कि वीडियो कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।